नमस्कार, हफ्ते की बात में एक बार से फिर आपका स्वागत है। प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस ने एक चिट्ठी लिखी है UPSC को, जिसमें ये बात किया गया है कि फाउंडेशन कोर्सेज में जो मार्क्स दिए जाएंगे उसके बेसिस पे जो नए रिक्रूटमेंट्स होंगे उनके कैडर्स और सर्विसेज डिसाइड की जाएंगी। इस पे बात करने के लिए उर्मिलेश एक बार फिर से हमारे साथ हैं। उर्मिलेश, NewsClick में आपका स्वागत है। तो ये जो चिट्ठी लिखी गई है सीधा प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से आती है और ये कहा जाता है कि इस पर जल्दी निर्णय लिया जाए क्योंकि शायद इसी जो नए रिक्रूटमेंट्स होंगे उसमें इसे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है। तो ये पूरा जो चिट्ठी कह रही है कि फाउंडेशन कोर्सेज के जो मार्क्स होंगे उस पर हम कैडर्स और सर्विसेज डिसाइड करेंगे, ये आखिर चिट्ठी है क्या, मतलब इसका सिग्निफिकेंस क्या है?
देखिए, मुझे याद है कि प्रधानमंत्री कुछ दिन पहले, आ, कुछ महीने पहले की बात है, वो एक बार इसी तरह से जो आ, सिविल सर्विसेज के लिए जो लोग नियुक्त होते हैं और उनकी ट्रेनिंग होती है, उनकी एक कॉन्फ्रेंस थी, उसको एड्रेस कर रहे थे। आ, इस तरह के मौक़ों पर वो कई बार बताते रहते हैं और कई बार उन्होंने उस बार भी कहा कि हम सिविल सर्विसेज को भी चाहते हैं कि वो देश और जो समाज है उसका ज़्यादा उसके सापेक्ष बने। ये तो ठीक है, बात समझ में आती है, क्योंकि हमने ब्यूरोक्रेसी जो ली है वो मूल तौर पे जो ब्रिटिश हुकूमत थी वहाँ से आई है, उसमें कुछ चेंजेज आए। संविधान की जो धारा है, एक ख़ास धारा जिसके तहत हमारी नौकरशाही का गठन हुआ, वो सब ठीक है। और इसको ज़्यादा प्रो पीपल होना चाहिए, प्रो सोसाइटी और हमारे समाज समाज और देश के ज़्यादा सापेक्ष होना चाहिए, इससे कोई इनकार नहीं करेगा। लेकिन जो पीएमओ का जो संदेश है, पीएमओ का जो संकल्प या लेटर गया है सभी मंत्रालयों को, <clears throat> उस पर एक्चुअली उन्होंने कार्मिक और प्रशासनिक सुधार मंत्रालय ने सभी मंत्रालय को इसको भेज दिया है कि आप अपनी अपनी राय दीजिए, क्योंकि पीएमओ चाहता है कि ये जो उन्होंने सुधार किया है, कथित सुधार, वो जल्दी से जल्दी लागू कर दिया जाए। इस पर वो स्टेट्स में बात नहीं कराना चाहते, इस पर वो पॉलिटिकल पार्टी से बात नहीं करना चाहते, इस पर वो सिविल सर्वेंट्स जो देश के हैं, टॉप जो रिटायर्ड हैं या जो सर्विंग हैं, उनसे भी कोई बात नहीं करना चाहते। जल्दी से जल्दी सरकार के जो मंत्रालय हैं सिर्फ उनसे बातचीत, उनसे संवाद। तो जो सरकार के मंत्रालय हैं, जाहिर है वो सरकार के विरुद्ध जाने की की हैसियत या उनका इतना साहस नहीं होता है। तो इसमें पहले तो ये देखें कि इसमें है क्या। ये एक बहुत ही ख़तरनाक मूव है, मैं समझता हूँ। इसमें हम लोग जो सोचते हैं समाज में बहुत सारे तबके कि भाई नौकरशाही को और ज़्यादा बेहतर होना चाहिए, लेकिन ये सम, ये नौकरशाही को और बुरा करने का एक इरादा है। बुरा ये कि नौकरशाही अब तक मान लीजिए स्टेट के लिए वो एक नौकरशाह के तौर पे काम करती है। अब ये चाहते हैं कि नौकरशाही जो है भगवा चाकरशाही बन जाए, तो नौकरशाही से भगवा चाकरशाही तक ले जाने की ये एक कोशिश है। आ, क्योंकि इसमें जो वो ये कह रहे हैं कि फाउंडेशन कोर्स में ये तय होगा कि कोई IAS बनेगा, कोई आईएफएस बनेगा, कोई IPS बनेगा, कोई एलाइड सर्विसेज में जाएगा, और एलाइड सर्विसेज में भी अनेक सेवाएं हैं, आप जानते हैं, हम सब जानते हैं। तो मुझे लगता है कि ये किसी वर्ग, किसी जाति, किसी वर्ण के ही केवल खिलाफ नहीं है, बल्कि समूचे देश समाज के खिलाफ है। जो भी सिविल सर्विसेज के अभ्यर्थी हैं, परीक्षार्थी हैं, यूथ है, उनके सपने हैं, उन सबको ये डिस्ट्रॉय करता है, क्योंकि ये एक खास ढंग की नौकरशाही बनाने का, जिसका मैंने कहा चाकरशाही बनाने का जो भगवा, आई मीन उसी एक सोच से प्रभावित हो। और हाल के दिनों में हमने देखा है कि नौकरशाह बनाने के लिए इस वक्त देश में उसकी ट्रेनिंग के लिए बहुत सारे कोचिंग क्लासेस खुले हुए हैं। RSS प्रेरित भी कुछ कोचिंग सेंटर्स पूरे देश में चल रहे हैं और उनके जरिए भी एक खास ढंग की नौकरशाही कैसे खड़ी की जाए देश में, इस पर वहाँ पर काम होता है। तो मुझे लगता है ओवरऑल ये एक काफ़ी इसकी एक व्यापक योजना है जिसके तहत ये लाया गया है।
अगर ये कहा जाए कि इसके ज़रिए जो RSS है, भाजपा है, वो अपने लोगों को ही प्रमोट करना चाहती है, जैसे IPS हो गया, IAS हो गया, जो ज़्यादा पावरफुल फोर्स पोजीशंस हैं, उसके लिए वो एक ये तरीका, एक एक ज़रिया है, जैसा आप कह रहे हैं कि भगवाकरण करना चाह रहे हैं। इसमें क्या ऐसा भी हो सकता है कि अगर एक मिनिस्टर है, उसके पसंद का कोई कैंडिडेट है, उसको आगे ज़्यादा प्रमोट किया जाए, इस तरीके के भी कुछ चांसेस हैं इसमें?
एग्जैक्टली, इसमें ये होगा कि और ये बहुत ही व्यवहारिक हम देख चुके हैं फाउंडेशन कोर्स को जो लोग जानते हैं, फाउंडेशन कोर्स इस वक्त भी चलता है मसूरी में या दूसरे और जो सेंटर्स हैं शिक्षण के, लेकिन वहाँ से कैडर नहीं डिसाइड होता है, वहाँ से सर्विस नहीं डिसाइड होती है, वहाँ से इंटरनल रैंकिंग केवल आ, किसी भी IAS अफसर की, किसी भी IPS अफसर की वो निर्धारित होती है। जैसे कल्पना कीजिए कोई आंध्रा कैडर में गया, कोई बिहार कैडर में गया, तो वहाँ उस अफसर की जो आंतरिक रैंक रैंकिंग है वो वहाँ से डिसाइड होती है और वो एग्जीक्यूटिव तय करती है, वो उसके लिए कोई कमीशन नहीं बैठता। एग्जीक्यूटिव का कहने का मतलब कि जो हमारी कार्यपालिका है उसी के नुमाइंदे फाउंडेशन कोर्स को शुरू करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं और उसका इवेल्युएशन करते हैं। तो ये एक बड़ा खतरा यह है कि अगर आप न केवल किसी मंत्री या किसी नौकरशाह का या रिटायर्ड आदमी का या बड़े हुक्मरान का उस पर हस्तक्षेप होगा या उसका प्रभाव चलेगा, बल्कि संवैधानिक जो पोजीशन है UPPSC की, संघ लोक सेवा आयोग की, जो आर्टिकल 320 है संभवतः, उसके तहत जिस तरह की स्वायत्तता उसको है, जिस तरह की, ठीक है आप सवाल उठा सकते हैं कि कमीशन में अभी भी गड़बड़ियां हो जाती हैं, वो अलग बात है, लेकिन अभी भी मानकर लोग चलते हैं कि देश की यही एक सेवा ऐसी है जहां पर बाहरी हस्तक्षेप नहीं होते और फेयर ढंग से एग्ज़ाम होता है।
यहाँ जो इंटरव्यू बोर्ड बैठता है उस पर बायसेस के आरोप लगे हैं, ये बात सही है। अभी देखिए जो परीक्षा होती है, लिखित परीक्षा 1750 अंकों की है और उसमें 275 अंक के इंटरव्यू होते हैं, कुल मिलाकर 2025 है जो नंबर है। 2025 से तय होता है कि कौन लड़का पास हुआ, कौन फेल हुआ, कौन किसको क्या कैडर मिलेगा। अब 275 नंबर का जो ये वाइबा है या इंटरव्यू है, इसमें भी जो बायसेस दिखती रही हैं, जिसको लेकर मीडिया में भी आई है बात कि आमतौर पे दलित, ट्राइबल, ओबीसी, माइनॉरिटी, इन कम्युनिटीज़ के लोग या देहात से आने वाले लड़के जो सिविल सर्विसेज में कम्पीट करते हैं, उनका ये आरोप है या उनके परिजनों का कि इंटरव्यू बोर्ड में उनको कम अंक दिए जाते हैं। अनेक लड़के हम लोगों से भी, जो कि एक मीडिया पर्सन के नाते हम लोगों से बहुत सारे लोग अप्रोच करते हैं, वो कहते हैं कि साहब हमारी अंग्रेजी शहरी लड़कों की तरह नहीं है तो हमें छांट दिया जाता है। एक लड़के ने एक बार हमें यह भी बताया था कि हमसे तो क्वेश्चन पूछा गया था, मेरे मेरे मेरा इंटरव्यू बहुत अच्छा चल रहा था, अचानक इंटरव्यूअर ने एक बार एक सवाल पूछा कि आपकी आरक्षण के बारे में क्या राय है, और वो लड़का जो था वो ओबीसी कम्युनिटी का था, और आरक्षण पर जैसे ही उसने डिफेंड किया कि सोशल इकॉनमी, सोशल एजुकेशनल जो पिछड़ापन है उसके आधार पर ही भारत के संविधान में चुकी है, इसलिए ऐसा मिला है, आर्टिकल थ्री फोर्टी को कोट करते हुए, तो अचानक इंटरव्यू बोर्ड में जो बैठे लोग थे उनका थोड़ा सा एटीट्यूड बदलता नजर आया और वो इंटरव्यू बोर्ड में बहुत कम अंक पाया, यानी 275 में वो हार्डली एक, एक सौ कुछ वोट पाया और उसके कारण उसको नियुक्ति नहीं हो पाई, वो नहीं आ पाया। तो ये एक मांग रही है अब तक कि इंटरव्यू बोर्ड को 275 से अधिक से अधिक इसको 75 या 100 किया जाए, लेकिन वो न करके आप कह रहे हैं कि फाउंडेशन कोर्स में तय होगा, यानी सब कुछ UPSC के दायरे से बाहर होगा। कौन लोग तय करेंगे? अफसरशाही तय करेगी, जो कार्यपालिका है उसके लोग तय करेंगे, यानी मंत्री संतरी या जितने बड़े लोग हैं उनके इन्फ्लुएंस में आकर के वे लोग तय करेंगे जो मसूरी में या हैदराबाद में इन लोगों को ट्रेनिंग देंगे, और उनसे ये तय होगा कि कौन सिविल सर्विस IAS बनेगा, कौन फॉरेस्ट सर्विसेज में जाएगा, कौन विदेश सेवा में जाएगा, कौन एलाइड सर्विसेज में जाएगा। ये मैं समझता हूँ कि देश के लिए बेहद खतरनाक है। इससे न केवल योग्यता और समर्थ होना किसी का तय होगा, बल्कि कुल मिलाकर ऊपर से आदेश से सारा कुछ फाइनलाइज
उर्मिलेश, आपने सही बोला कि जिस तरीके से UPSC में जो छात्र आते हैं वो लगातार ये डिमांड उठाते रहे हैं लैंग्वेजेस को लेके, एक बड़ा मूवमेंट चला है एज लिमिट्स को लेके, चांसेस को लेके, उस पर ना बात करते हुए सरकार एक तरीके से एक ये जो इस सरकार का पूरा रिकॉर्ड रहा है कि वो ये जो ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशंस हैं उस पर लगातार अपनी दखलंदाजी बढ़ाती जा रही है।
या एग्जैक्टली
क्या ये कहना गलत होगा या सही होगा कि ये एक तरीके से एक और धक्का है जो हमारी इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं उनको?
बिल्कुल, और ये केवल यह नहीं है कि UPSC में इस तरह की दखलंदाजी की गई है, और वो भी जब देश में इसको लेकर व्यापक सहमति बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल ये सरकारी एक आदेश है। जिस तरह से यूनिवर्सिटीज़ को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, जिस तरह से पाठ्यक्रमों में एक बहुत ही बुरा हस्तक्षेप किया जा रहा है। अब आप कल्पना कीजिए कि गुजरात एक सूबा है, बहुत महत्वपूर्ण सूबा है, जिसको ये सरकार या इस सरकार को चलाने वाले लोग अपना आदर्श राज्य मानते हैं। वहाँ कैबिनेट बैठती है ये तय करने के लिए कि बारिश जो नहीं हो रही है, बारिश कराने के लिए सभी जिलों में यज्ञ कराया जाए, जाप कराया जाए। ये भारत के संवैधानिक लोकतंत्र के इतिहास में संभवतः पहली कैबिनेट है जिसने फैसला किया कि बारिश जो है वो, और इतना विज्ञान आज बढ़ा चढ़ा है पूरी दुनिया में, आप जानते हैं कितना मौसम विज्ञान पर काम हुआ है, अपने देश में भी काम हो रहा है। अच्छी भविष्यवाणियाँ पहले के मुकाबले आ रही हैं कि तूफान कब आएगा, या कोई कोई ऐसी चक्रवात की क्या स्थिति है, कब बारिश होगी, कहाँ कम होगी बारिश, इतने साइंटिफिक हमारे पास अब डेटा आ रहे हैं, इसके बावजूद यज्ञ करा रहे हैं। तो जिस तरह डिस्ट्रॉय किया जा रहा है संस्थाओं को, और हमको लगता है कि ये मध्यकाल के भारत में भी नहीं और वैदिक या उत्तर वैदिक काल में भी नहीं, शायद उसके भी पहले पीछे और ले जा रहे हैं इस देश को, जहां न जाने किस तरह का अंधकार लोग ये पैदा करेंगे। अब जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को डिस्ट्रॉय करने का, एग्जैक्टली, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को डिस्ट्रॉय करने के इनके लंबे सिलसिले के बीच में अब एक नया इंट्रोड्यूस हुआ है कि वहाँ इस्लामिक टेररिज्म पर पढ़ाई होगी।
इस्लामिक इस्लामिक टेररिज्म नाम का कोर्स भी स्टार्ट करने की कोशिश,
आई मीन, क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि ऐसे देश में जहाँ पर संविधान के प्रियम्बुल में हम एक सेकुलर democracy हैं, जहाँ के प्रावधान जो आर्टिकल्स हमारे हैं उसमें हमको साइंटिफिक टेम्पर पर टिके रहने और उसको विकसित करने का हमें हमने वादा किया है, और उसमें हम ये पढ़ा रहे हैं। अब कल कोई आएगा कहेगा हिंदू टेररिज्म की पढ़ाई हो, कोई कहेगा बुद्ध टेररिज्म की पढ़ाई हो। आई मीन ये क्या है? कोई कहेगा कि आ, हम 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 किसी जाति पर्टिकुलर जाति के क्राइम क्रिमिनल रिकॉर्ड्स पर पढ़ाई करेंगे। आई मीन ये एक आ, मैं समझता हूँ कि बहुत ही घटिया मानसिकता है। और दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि यही लोग जो कहते हैं कि जात पात और लोग करते हैं, दूसरी पार्टियों के लिए कहते हैं कि हम तो धर्म की बात करते हैं, लेकिन स्वयं मध्य प्रदेश में अभी एग्जामिनेशन जो हुए उसमें जाति के आधार पर रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं।
और कैंडिडेट्स के चेस्ट पे S C S T candidates type का मेंशन भी कर रहे हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो ये प्रांजल, मैं समझता हूं कि हमारी जमहूरियत के लिए, हमारे समाज के लिए बहुत ही खतरनाक पहलू है, क्योंकि IAS जो सर्विसेज, आई मीन जो सिविल सर्विसेज हैं, जिसमें IAS, आईएफएस, IPS जैसी सेवाएँ हैं, इनके बारे में ये कहा जाता था कि भाई सरकार किसी की भी हो, जो कलेक्टर है, जो एसपी है, वो एक ऑब्जेक्टिव ढंग से स्टेट के लिए काम करेगा, यानी रिप्रेजेंटेटिव जो होगा वो राज्य का होगा और राज्य में जनता, पूरा समाज समाहित है। वो उन चीज़ों को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है और ये बहुत ही खतरनाक खेल है। इसलिए मुझे लगता है कि जिस तरह से ब्रिटिशर्स ने अपने लिए नौकरशाही बनाई, जिसको हमने एक तरह से विरासत में लिया अपनी अपनी सेवा न बना करके, इसको अब भगवा चाकरशाही में तब्दील किया जा रहा है। ये खतरनाक खेल है, इसका पूरे देश को विरोध करना चाहिए, वरना बहुत देर हो जाएगी।
उर्मिलेश, ये आखिरी सवाल होगा कि आज 25 तारीख है, कल 26, चार साल इस सरकार को पूरे हो रहे हैं। अगर लोगों के मुद्दों को देखा जाए तो उस पर कोई चर्चा कहीं भी नहीं है। दो दिन पहले जन एकता जन अधिकार आंदोलन नाम का एक बड़ा मास फ्रंट है, सौ ऑर्गेनाइजेशन से ज़्यादा है। देश भर में एक व्यापक प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए गए मुद्दों पे। तमिलनाडु में फायरिंग होती है, दस से ज़्यादा लोग मरे मरे हैं उसमें, तेरह लोगों की मौत हो चुकी है।
तेरह तेरह हो गया।
प्राइम मिनिस्टर फिटनेस वीडियो तो डालना चाहते हैं, पर इस पे अभी तक कुछ नहीं बोला है उन्होंने। क्या ये जो जनमानस के मुद्दे हैं उनसे ध्यान भटकाने की भी एक कोशिश है?
बिल्कुल, और हमेशा आप देखेंगे कि इस सरकार की और इस पार्टी की जो सरकार चला रही है, इनकी हमेशा एक टैक्टिस होती है कि जब कभी समाज और जनता के मुद्दे ज्वलंत बन रहे हों, अचानक कुछ भी ऐसा ऐसा ऐसी हरकत की जाती है, ऐसे मुद्दों को उछाला जाता है, नॉन इश्यूज़ को इशू बना दिया जाता है और उसमें जो देश का मेन स्ट्रीम मीडिया है उनका सहयोग करता है, पूरी तरह सहयोग करता है। यहाँ तक कि जो सो कॉल्ड अच्छे भी कुछ चैनल होते हैं वो भी मजबूर होकर दबाव में आकर बाजार के या एडवर्टाइजर्स के, वो उन्हीं नॉन इश्यूज़ पर डिबेट कराने लगते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे आपने अच्छा नाम लिया, तमिलनाडु में जो वेदांता के उस उपक्रम में इतनी बड़ी घटना हुई है, उसके फुटेज जो आए हैं साफ दिखाते हैं कि सादी वर्दी में खड़े होकर लोग बंदूक चला रहे हैं ऊपर से और कह रहे हैं कि एक आवाज़ भी आती है कि कम से कम एक मरना चाहिए।
एक तो मरना ही चाहिए।
बहरहाल उन्होंने एक के बजाय एक दर्जन से अधिक मार डाला और उस पर डिबेट कराने के बजाय देश के मीडिया में आप देखें किस तरह की डिबेट हुई है उस दिन, और लगातार दो तीन दिन सिर्फ एक चैनल ने, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, उस पर एक गंभीर बहस कराई, वरना किसी और ने नहीं कराई। तो ये तो हाल इस देश के मीडिया का है। तो मुझे लगता है कि ये जो आप जो सवाल कर रहे हैं, अब इस वक्त जो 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 प्रश्न इस समय है इस सरकार की विफलताओं के, चाहे आर्थिक फ्रंट हो, वैदेशिक फ्रंट हो, आप इंटरनल सिक्योरिटी की बात देख लीजिए। इंटरनल सिक्योरिटी में कश्मीर भी आता है बाई चांस, <laughs> वो केवल सरहद नहीं है, वो हमारा हमारा सूबा भी है और हम बड़े गर्व से के साथ कहते हैं कि हमारा मुकुट है। लेकिन कश्मीर के हालात क्या हैं? अस्सी हज़ार के आसपास लोग इस वक्त स्वयं गवर्नमेंट डेटा के हिसाब से जम्मू बॉर्डर से पलायन कर गए हैं। ऐसी स्थिति पहले कभी नहीं देखी गई। जम्मू के सुचेतगढ़ से लेकर अरनिया और तमाम इलाकों में मैं स्वयं एक रिपोर्टर के नाते घूम चुका हूँ उस उस दौर में जब वहाँ पर काफ़ी हालात ख़राब होते थे। अब दुलिया एक ऐसा गांव है जो बिल्कुल सरहद पर है, वहाँ के घरों में अक्सर देखा जाता था कि पाकिस्तानी फायरिंग रेंज में चूँकि वो आता है तो गोलियाँ चली हुई हैं, दीवारों पर लगी हुई हैं। आज हालत यह है कि सारे के सारे आसपास के गांव अब दुलिया बन गए हैं, सभी सबकी हालत वही है और लोग भाग गए हैं, लोग वहाँ से हट गए हैं। तो आप किस तरह की शांति, किस तरह की सुरक्षा, किस तरह की ताकत की बात करते हो कि हम देश को ताकतवर बना रहे हैं, देश को समृद्ध बना रहे हैं? ये मुझे लगता है कि इंटरनल सिक्योरिटी से लेकर और फॉरेन पॉलिसी के लेवल पर, आर्थिक मोर्चे पर हर जगह इस सरकार की विफलता सामने है। लेकिन समाज और जनता में इसकी विफलताएं लोगों के लोगों के जेहन में न उतरें, इसके लिए पूरा एक प्रबंध किया गया है मीडिया के ज़रिए और इस प्रचार तंत्र के ज़रिए लोगों को झूठ लोगों झूठ को सच बनाकर पेश किया जा रहा है।
शुक्रिया उर्मिलेश अपना समय देने के लिए, और अगले हफ्ते एक नए मुद्दे के साथ हम फिर से एक बार आपके साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।